नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए झारखंड के दिन भर की खबर जानते हैं।
28 नवंबर से भरे जाएंगे jac board इंटरमीडिएट के परीक्षा फॉर्म। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने इंटरमीडिएट परीक्षा 2024 के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि की घोषणा कर दी है। 28 नवंबर से छात्र छात्राएं ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। वहीं 12 दिसंबर तक बिना विलंब शुल्क के आवेदन किए जा सकेंगे, जबकि 13 दिसंबर से 20 दिसंबर तक विलंब शुल्क के साथ आवेदन भरे जाएंगे। इसमें स्कूलों और कॉलेजों में पढ़ रहे नियमित, स्वतंत्र और पूर्ववर्ती छात्र छात्राएं आवेदन कर सकेंगे। स्कूल और कॉलेज छात्र छात्राओं को आवेदन की प्रति उपलब्ध कराएंगे। छात्र छात्राएं उसे विधिवत भरकर स्कूल लेकर जाएंगे, जहां से शिक्षक उसे ऑनलाइन करेंगे। इससे पहले मैट्रिक परीक्षा के लिए 16 नवंबर से ऑनलाइन आवेदन भरे जा रहे हैं। बता दें 2 दिसंबर तक इसके आवेदन भरे जाएंगे। जैक की ओर से मैट्रिक व इंटरमीडिएट परीक्षा 2024 का शेड्यूल भी पहले ही जारी किया जा चुका है। ये परीक्षाएं 6 फरवरी से 26 फरवरी 2024 तक होगी। वहीं जैक ने विलंब शुल्क के साथ नौवीं के रजिस्ट्रेशन की तिथि 30 नवंबर तक बढ़ाई है। सुरंग में फंसे मजदूरों को बचाने का नया प्लान, छेनी हथौड़ी लेकर सेना तैयार। उत्तराखंड की सिलक्यारी सुरंग में पिछले 14 दिनों से फंसे 41 मजदूरों को निकालने के लिए एक नई प्लाज्मा कटर मशीन उत्तरकाशी पहुंच गई है। दरअसल यहां जारी बचाव अभियान में इस्तेमाल की जा रही आगर मशीन के हिस्से टूटकर मलबे में धंस गए थे। ऐसे में बचाव कार्य को आगे बढ़ाने के लिए मशीन को पूरी तरह से हटाना जरूरी है, जिसके लिए हैदराबाद से इस प्लाज्मा कटर मशीन को हवाई मार्ग से मंगाया गया। अगर शाम तक इन कटर्स के द्वारा अमेरिकन आर्गन मशीन को निकाल लिया जाता है तो अगले 12 से 14 घंटे में बचाव मार्ग बनने का काम पूरा हो सकता है। उधर दूसरी तरफ मजदूरों को बाहर निकालने का रास्ता तैयार करने के लिए मलबे में हाथ से ड्रिलिंग के जरिए पाइप डालने होंगे। भारतीय सेना की कोर ऑफ इंजीनियर्स के समूह मद्रास सैपर्स की एक इकाई बचाव कार्य में सहायता के लिए रविवार को घटनास्थल पहुंची। इस इकाई में शामिल 20 जवान स्थानीय लोगों की मदद से सुरंग से मजदूरों को निकालने के लिए आगे का रास्ता बनाएंगे। प्राप्त जानकारी के मुताबिक यहां हथौड़ों और हथौड़ी छेनी जैसे औजारों के जरिए रास्ता खोदने के बाद मिट्टी निकाली जाएगी और फिर आगर मशीन के ही प्लेटफॉर्म से पाइप को आगे धकेला जाएगा। रांची पुलिस लाइन में संविधान दिवस का आयोजन। देश भर में 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जा रहा है। इस अवसर पर पुलिस लाइन में भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया। संविधान दिवस पर आयोजित कार्यक्रम में पुलिस पदाधिकारियों ने पुलिस कर्मियों को संविधान को लेकर जागरूक किया। बता दें कि भारत का संविधान अपनाने के उपलक्ष्य में भारत में हर साल 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है।
भारत की संविधान सभा ने 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को भारत के संविधान को अपनाया था, जो 26 जनवरी 1950 से लागू हुआ। भारत सरकार ने नागरिकों के बीच संविधान के मूल्यों को बढ़ावा देने के लिए हर साल 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाने का निर्णय लिया था, जिसे सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय ने 19 नवंबर 2015 को अधिसूचित किया था। झारखंड के स्कूल में हिंदू बच्चियों से छेड़छाड़ और मारपीट मामला में एनसीपीसीआर सख्त। झारखंड के रामगढ़ में स्कूली बच्चियों से छेड़छाड़ करने और हिंदू तथा अन्य गैर मुस्लिम बालिकाओं से इस्लाम जिंदाबाद के नारे लगवाने के मामले में हंगामा मच गया है। अब राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग एनसीपीसीआर ने भी इस पर सख्त रवैया अपनाया है। आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो ने इस मामले में जिला प्रशासन को नोटिस भेजा। आयोग के अध्यक्ष प्रियंक कानूनगो ने एक्स पर इस बात की जानकारी दी है। प्रियंक कानूनगो ने एक्स पर लिखा है, झारखंड के रामगढ़ में स्कूली बच्चियों से छेड़छाड़ करने व हिंदू तथा अन्य गैर मुस्लिम बालिकाओं से इस्लाम जिंदाबाद के नारे लगवाने तथा लाठी डंडों से मारपीट करने के मामले का एनसीपीसीआर ने संज्ञान लिया है। जिला प्रशासन को नोटिस जारी कर एफआईआर दर्ज करने, गुंडों को गिरफ्तार करने एवं बच्चों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के निर्देश दिए गए हैं। Cm Hemant का विपक्ष पर हमला, डरता नहीं, गलत किया तो बांध कर ले जाओ। मुख्यमंत्री ने शनिवार को पाकुड़ में अपने विरोधियों पर जमकर निशाना साधा और कहा है कि वे झूठे आरोप लगाकर गुमराह कर रहे हैं कि हेमंत सोरेन ईडी सीबीआई से डरता है। उन्होंने आगे कहा, अरे भाई, अगर मैंने कुछ गलत किया है तो मुझे बांध कर ले जाओ और फांसी पर चढ़ा दो। ऐसा करके तो दिखाओ किसने रोका। तुम्हारी गिदड़ भभकी हमारे पूर्वजों ने सुनी है और हम भी सुन रहे हैं। समय आने पर सरकार और राज्य की जनता जवाब देगी। सीएम पाकुड़ बाजार समिति मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में बोल रहे थे। चाईबासा पुलिस की नक्सलियों से मुख्य धारा में जुड़ने की अपील। चाईबासा पुलिस ने नक्सलियों से मुख्य धारा में जुड़ने की अपील की है। पुलिस ने पोस्टर जारी कर नक्सलियों से हिंसा की विचारधारा छोड़कर आत्मसमर्पण करने और झारखंड सरकार की नई आत्मसमर्पण और पुनर्वास नीति का लाभ लेकर मुख्य धारा से जुड़ने को कहा। चाईबासा पुलिस ने कहा है कि झारखंड सरकार ने आत्मसमर्पण नीति को और अधिक सुगम बनाया है। इसके तहत आत्मसमर्पण करने वाले नक्सली को 24 घंटे के अंदर ओपन जेल में शिफ्ट किया जा सकेगा। रांची पुलिस लाइन में चल रहा था जुए का खेल, छह गिरफ्तार। राजधानी रांची पुलिस लाइन में ही जुए का खेल चल रहा था। सूचना मिलने पर पुलिस की अचानक छापेमारी की और छह लोगों को हिरासत में ले लिया है। बता दें, राजधानी रांची के पुलिस लाइन में जुए का खेल चल रहा था। जानकारी मिलने पर रांची के सीनियर एसपी के द्वारा एक टीम भेजकर छापेमारी कार्रवाई की गई, जिसमें छह से ज़्यादा लोग हिरासत में लिए गए। जानकारी के अनुसार जिन लोगों को हिरासत में लिया गया उसमें से कई पुलिसकर्मी भी हैं। रविवार को रांची पुलिस लाइन में उस समय भगदड़ मच गई जब जुआ खेल रहे छह लोगों को पुलिस ने छापेमारी कर उठा लिया। छह लोगों को हिरासत में लेने के बाद जानकारी मिली है कि उनमें कई पुलिसकर्मी शामिल हैं।
झारखंड में पहली बार कैट शो का हो रहा आयोजन। शहर में आपने डॉग शो देखा होगा, लेकिन पूरे झारखंड में पहली बार मानगो स्थित होटल सीनेट में फ्लाइंग वर्ल्ड संस्था की ओर से दो दिवसीय कैट शो का आयोजन किया जा रहा है। बता दें, इन दो दिनों तक चलने वाले इस शो में लगभग 110 बिल्लियां शामिल हो रही है। इसमें पार्सियन, साइबेरियन, हिमालयन, इंडियन और मैकून सहित अन्य ब्रीड की कैट को शामिल किया गया। ऑर्गेनाइजर औसिफ ने बताया है कि इस शो को देखने वाले लोगों के लिए फूड स्टॉल भी लगाए गए। उन्होंने बताया है कि शनिवार को पहले दिन यहां आई सभी बिल्लियों को निःशुल्क वैक्सीनेशन व ग्रूमिंग हुआ। इस मौके पर वेटनरी डॉक्टर सतीश ने बताया है कि इन बिल्लियों को कैसे रखना है, क्या-क्या खाना देना है, कब वैक्सीन लगानी है, सभी जानकारी दी गई है। इंडियन बुक ऑफ रिकॉर्ड से दो साल की बच्ची सम्मानित। एक मिनट में सबसे अधिक सामान्य ज्ञान के प्रश्नों का उत्तर देने का रिकॉर्ड संडे बाजार की नवीसा सिन्हा ने बनाया है। बता दें, वह मात्र दो वर्ष दो महीने की है और संस्था गॉड इज वन के संस्थापक स्वर्गीय उदय शंकर सिन्हा व संरक्षक नीता सिन्हा की नतनी है। नवीसा के मामा विवेक कुमार सिन्हा ने बताया है कि नवीसा को इंडियन बुक ऑफ रिकॉर्ड द्वारा 30 अक्टूबर को प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया गया। Indian book of record Bharat सरकार द्वारा पंजीकृत है और एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड से भी मान्यता प्राप्त है। मंदिर परिसर में चल रहा था अश्लील डांस, 18 गिरफ्तार। झारखंड के सरायकेला खरसावां जिला स्थित आदित्यपुर के मंदिर में शनिवार देर रात शर्मनाक घटना सामने आई। आरआईटी थाना क्षेत्र के राम मंदिर परिसर में एक कमरे में अश्लील डांस चल रहा था, जिसकी सूचना मिलने पर पुलिस ने छापेमारी कर छह डांसर व एक दर्जन युवक को हिरासत में लिया है। मिली जानकारी के अनुसार यहां डांस स्थानीय पूजा कमेटी के सदस्य ही करवा रहे थे। मंदिर के सामुदायिक भवन को बंद कर यहां काम चल रहा था। बंद हाल में चार नर्तकियों का डांस चल रहा था, जहां दर्शक के रूप में लगभग एक दर्जन युवक थे। बत्तीस लावारिस शवों का मुक्ति संस्था ने किया सामूहिक दाह संस्कार। मुक्ति संस्था ने रविवार को जुमार नदी तट पर बत्तीस लावारिस शवों का सामूहिक रूप से अंतिम संस्कार किया है। संस्था के सदस्यों ने दाह संस्कार से पूर्व मृत आत्मा की शांति के लिए ईश्वर से प्रार्थना भी की, फिर उन्हें मुखाग्नि दी। मुक्ति संस्था पिछले नौ वर्षों से लावारिस शवों का अंतिम संस्कार करते आ रही है। इन शवों के अंतिम संस्कार के लिए संस्था की ओर से कई दिनों से तैयारी की जा रही थी। रिम्स में कानूनी औपचारिकताएं पूरी करने के बाद इन लावारिस शवों को जुमार नदी तट पर लाया गया, फिर अंतिम संस्कार किया गया। गौरतलब है कि संस्था द्वारा अब तक 1655 लावारिस शवों का अंतिम संस्कार किया जा चुका है।
आकांक्षा प्रवेश परीक्षा 3 मार्च को। 3 मार्च 2024 को आकांक्षा की प्रवेश परीक्षा होगी। मैट्रिक परीक्षा के लिए निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर नौ बजकर पैंतालीस मिनट से एक बजे तक यह परीक्षा ली जाएगी। आकांक्षा की प्रवेश परीक्षा के लिए 30 नवंबर से 23 दिसंबर तक आवेदन भरे जाएंगे। छात्र छात्राएं 25 जनवरी से इसका प्रवेश पत्र भी डाउनलोड कर सकेंगे। बता दें, आकांक्षा में इंजीनियरिंग, मेडिकल और क्लैट की निःशुल्क तैयारी कराई जाती है। इंजीनियरिंग के लिए भौतिकी, गणित, रसायन शास्त्र और मेंटल एबिलिटी टेस्ट, मेडिकल के लिए भौतिकी, जीव विज्ञान, रसायन शास्त्र और मेंटल एबिलिटी टेस्ट और क्लैट के लिए अंग्रेजी, जनरल नॉलेज, जनरल स्टडीज और मेंटल एबिलिटी टेस्ट की परीक्षा होगी। सभी की 40-40 अंकों की परीक्षा होगी। धन्यवाद। सरकारी नौकरी और सरकारी योजनाओं के बारे में जानकारी के लिए हमारे Facebook Page Jharkhandi news को लाइक करना ना भूलें। Link description box.